की नियुक्ने बिस्मिल्ला इर्रह्मान वहीम हो जसे भी थाए जाB करते हैं कि मिस जटो प्रकिन बता जेशिए करूआ जा का कि अलगाई श्मौ शेश की कालता है जिसके दिल मैं याद आखक के सुआ को Ар थैया नहीं रहे आख कुछी ऊजब आज भार्प बाते हैं अगर तो पतों पर करायद करें तो बातसा के शर्भत और दुनियावी आरजों तेरी खलासिय हो जाए मतनाब अगर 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 आप भरोसा करते हैं, कनायत रखते हैं जो मिलता है उस पर आप चलते हैं तो बादसा की खुलामी करने भी ज़रुष ने पड़ेगी अल्ला ही काती होगा अब्दूल्ह अस्तिर्मतुल्ह अपने रसाले में लिखे हैं ये कि Allah, Allah के बंदे के देमियां दन्या से बड़ता और पोई हजाब नहीं है इस वास्ते allows लिए से दिल ज़ादा लगेगा उसकतर Allah से दुरी पैदा हो दुनियादारी से दिल लगेगी तो Allah से जो है दूरी पैदा हुगी इसलिए दुनिया ही सबसे बड़ा हजाब माना जाता है अल्ला और बंदे को दनिया तमाम बनियां एक मकान के जमा करके उसके चाविय दुनिया भी महबत को बनाया गया है तमाम नेखियां एक मकान में करती करती जिए दुनिया के थे तो दोस्त्ती दूनिया के दोस्ती तुनारोइं की जड़ कहा गया तो इस सिलिए कि और जिकर एग्राइय के और आज़ आना होनl और हक ताला से यागाना होने के लिए तर्क दुनिया के जिरुएत है ऐ दुर्वेस अहल दुनिया के घर में किसी किसम की रहात नहीं है अगर रहात है तो दुर्वेस के घर में है क्योंकि अहल दुनिया अल्ला की नाराज़गी है यह दुनियादार लोग हैं Allah-Takla उनसे नाराग कोई ऐस आफज़र और बड़कर उसे नहीं है कि किसी के दिल को रहत पहूंचाय. किसी के दिल को रहा पूँंचाय जैं जी बढ़ियां ने किने किसी का दिल दुखाना या अच्छी बात नहीं है. रसुल मुसल्मानों की हाजत को पूरा करना इसकंड में काम आना तो यह जो है अजारों रुकत नमाज पुरहने से बहतर का आगा दिए रहा है कि आधिया लोगों को ज्यादा करामत के पीछ नहीं भागना चाहिए इसले के करामत तो कोई भी आज में देखा सकता है जो जो रहामना चिल्ला कर लेगा वो सुख्वी वाले भी देखा दो तो उसके पीछे नहीं भागना चाहिए असल चीज है कि इसलाम के जोहर के तरफ दीर यकीन और इमान के तरफ ध्यान इंसान का ज्यादा होना चाहिए अ को अगर राजी कर ले किसी के दिल को खुझ कर ले यह सबसे बड़ी बात की जाता है है अबु सहे हैं कि मुझे दिखाएं कि हक्तिया के तादा के बराबर जितना जर्रत हुझा में है उतना तादाद है आला पकि पहुँचने के तब कि जरीय से पहुंच सकते हैं उनमें सबसे रजमस्दी कर रहा है कि लोगों के दिलों को आराम पहुंचाए जाए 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 कि बाता थाया आस अभाने लगों स refusing आउज बंगया देखते देखते कौन बन गया और इवाएर DRC माई दर्दमंब्यों कर चींद करना चाहिए माफलेसमाल छाहिए वाला जीदिया और उसमें वैसे लोगों को शरीफ होना चाहिए जो आशिक मिजाज है जो महबत करने वाला दील जिनका है जिनको फाइदा लेकिन जिनको उसे को सरोकार नहीं है उसके लिए कुछ नहीं है विकारवादा और बेदर्दों और अहल नफस वगरा के लिए शरीय हुआ है इसके ज़वाद में बहुत सारी बाद यहां किताबों में भी आई है हो यहां सल्लाश में मनने नहीं किया तो परमें कि अब रागया कि ज़िशे हरा वी चीजरह से यह री सक्राव नहीं करता है उन्यों करूइं कैसे हुद फुल गौस-पाक सुमारे सुन forevernsumn मुहबत और इज़त एक दरख का फल है जितनी मुहबत ज्यादा हो कि उतनी ही इज़त भी जाता है मुहबत और इज़त एक उस्थे से मिले हुए है अगर तुष्णातों आस्मानों और साथों जमेरों के मुस्यूदत को तौक बनाकर मेरे गले में डाल दो और तमाम जहान को बेड़िया बनाते हैं मेरे पाउंग पहना दे तो भी मेरी मुहबत तेरे बिल से ज़र्दा बराबर कम नहीं हो यह आशिकों के बात है पुचा कि मुहबत में कमादिया किसका नाम है फर्माया कि हाथ पाउं काटकर सुली पर चड़ा दिया जाए उस सिद्र से अपने खून से महबूब के लिए चेरा सूफु करें पहले रोज इसे कतल करें दूसरे रोज जला दें दूसरे रोज खाकस्तर करकर बाते पानी में डाल दें जो सक्सीय सर کچھ बरदास कर सकता है और दम ना मारे तो समझो कि हमकाम महबबत के लाइफ ये महबबत की बात है इसक वालों की बात है हमाय कि मुभबत और इश्कबाजी की दो रिकते हैं जिनका वजू अपने फून से किया जाता है हाशिकों की जो वजू है और नमाग है वो यह है कि इसकबाजों की दो रिकते हैं जिनका वजू अपने फून से किया जाता है कि सबके बस करों में होुगा है। मोथरम इब्राहिम अल्ली सलाहिए ड्रोपां कर ना चाहा। रोक मुआ कह एक रहें कि हमारे दोस्ते में थावित कदम है। अपने बेटे को कुर्बान ना कर, हम उसके अवंज वहिस्त से एक दुम्बा बेचते हैं। उसके खुर्वानी कर और बैटे को छोड़ लेकिन मन्जूर इबराहिम को था कि नहीं आपका होपम है तुम्हें करने के लिए तैयार है लेकिन अल्ला ताला ने कबूल कर लिया मौनसाल आरवां में लिए के मौनसाल अल्वान से खाला पहुँचा है के लिए कि उनी किनsu से कि उस्चेह से मौसप मौनसाल पहुच थेए हुर्भराय ठर्शलू आयकर तेर ने अ'ांतलों तु आप चलता रहा है मुब्तभी मुभबत में मश्क करता है तो चार चीजने से पेश आती है खल्क, दुनिया, नफ्स और सैथान पस खल्कत के दूर करने का तरीका गोशा गीरी है और दुनिया को तर्क करने के लिए खनायत चाहिए अब नफ्स को सैतान के दफ़े के लिए करना चाहिए अल्ल्छ से तजना करनी चाहिए को चुनके दोनों कदीमी दुष्मन है इसलिए तालिख को आल्ल्छ के मवबत में वगला के खैर के मवबत में लाडाल पें ये जो है अल्ला के राम में चार बड़े-बड़े परदें सल्ख, दुनिया, नफ्ष और स्थान मौबबत का मकाम तमा मकामात से बरतर माना जाता है इस मकाम के लाएक वह शक्स होते हैं जो तमाम मुरादात से फारिग हो जाते हैं मौबत कर लिए जगा नहीं रहती है जो बुजरगों की किताबों को पड़ता है उसके लिए अल्ला नहीं मौबत के वज़ासे उस पर जहन्म को हराम कर देता है। सिर्फ अल्लावालों की बात को आप बैट को सुनिये। अमल हो चाहे नहीं हो, खाली महबत से सुनिये। वही बहुत बड़ी नेकी है। लेकिन आदमी इसको भी करना नहीं चाहता है। कहता है भी बहुत बड़ा काम है। कड़ा काम। सबसे जारव जरूरी है कि आदमी में किसी सैख के निस्बत में मुंसलिक हो जाए। बहुत बड़ी बात है। इंसान को सांस लेते वक्त और बाहर निकालते वक्त हर हालत में जाकिर आना चाहिए। ताकि उसको धायनी जिकर से दिल को इसला हो सकते। गयर अक सफारी हो जाए। पांच चीज़ें लाजमी करनी चाहिए ताकि बात में सफारी आसिल हो। अवल मिजवाग दोन कलाम इलाहिव का पढ़ना अगर ना पढ़ सके तो सुरह इखलास पढ़े। आपने रसाले में लिखा है। इनसान के हर एक आज़ा में शावत और हिक्स है जो आदमी के लिए हजाब का सबब होते हैं। जब तक उन्च शावतों और हिक्सों सो तौबा नहीं करता। तो हर्गस हर्गस जिसे मगाम तक नहीं पहुंचता। वह आज़ा ये हैं। अब तो हर्गस जिसे में लिएनाई के शावत दूसरे हाथ जिसमें चीज़को छूने और पकड़ने के सिपत है। तिसरे कान जिसे में सुने के खासियत इचावत हैं। नाग जिसमें सूने के सिपत है। पांच में हल्क जैसे चखने के सिफ़त है चखने जबान जिसमें काने के सिफ़त है साथ में बद जिसमें छूने के सिफ़त आठ में घोश वाफल जिसमें में को बद की सिफ़त करती रही है कि तमाम चीजों से हिर्स को निकाल देना चाहिए, घर्स व हावा आप लालच को निकाल देना चाहिए, अगर सच्चा कोई तौबा करने वाला रहना है, जब तौबा उसकी कबूल हो जाती है तो आज में अगर मिठी को भी शूदे तो सोना हो जाए है, ऐसा बुदूर्गों पहले जमाने से वह जुदूर्गों निकाल, सच्चा तौबा करने वाला होगा है, जिसकी तौबा कभूल हो गया है, वो फिर समझ दीजिए कि बहुत बड़े मंजिल का मालिग हो जाए है, अल्लच को सज्दा तो जाइज नहीं है, ठीक है, निसमिस लिए सब्सक्ता को सज सज्दा करना मुस्ताब था, पहले जमाने से, हां मगर जब अल्लच के जमाना मुबारक आया, तो इसको जो है, हटा दिया गया, इसका आई है, पहले परायद में दाकित है, मगर अल्लच को सज्दा जमाने में फर्जद ना रहे, पही चीज रहे, उसी तरह जब सज्दा का सज्दा जाता रहा सिप मुबार आ, मने गुना भी ने का सकते हैं, वो मवा है, तो ऐसा सज्दा करने से कोई काफिर नहीं हो जाएगा, कि यह सब किया जा सकता है, यह मुबार है, हराम नहीं हराम हो, चुँए पहले पिस जमाने में लोग करते हैं, हुजूर के पहले भी ल कि अइड से तरीकत की मतलब तौ्रा कुछ लु कि अगर्णी है कि इस प मैं दूसरा त피र दिल को निकालना कर दिए पने और खरक करें। तो लोगनों कि तीनों चीज में बहुत असमान जिविन का फर्क होता है तेर का आठी मौनेजुल आज़ियों में लिखा है कि मुरीद दो तरह के होते हैं एक रस्मी मुरीद और दूतरा असली मुरीद रस्मी मुरीद हो है पीर उसे तलकिन करें कि देखी हूए चीजों को नशन देखी हूए हूए और सुनी हूए और सुनना ना जमायत का पाऊ veteran यह हो ़िया रस्मी और हाकिकी मुरीद हो है जिसे पीर तलकिन में फर्माए तो शवर हाभर में मेरे हमराह रादा मैं तरह हम समया है एक मुणी रूख जिसो रसमी होता तो शिर्प आता जाता राता था का मोहबत रक दोंकन निग्राने मे रहता पीर के सात बिल होगई के मुषिन के ृप्सला की मुद मोहम हो और निखिौने में निकहे हुझत की करते हैं जो जक। जो कुछ उसके दिल में नेक यबन ख्यालात गुज़े उनका इधार अपने पीर से करें, ताकि पीर उसके तरकीब कर सके, मगर मुरीद के दिल में जर्दा बराबर भी ख्याल पीर के खिलाफ नहीं होना चाहिए, वो साधिक मुरीद कहलाता है, जो पीर को ऐसा समझे, वो साधिक मुरीद को पीर उसे कहते हैं, आप जो को पीर किसे कहते हैं, पीर के बारे में कहा है, जिसे मुरीद की बातिन पर तस् नहीं है तो फिर वो फिर तरीकत का लाने कादरी मुस्तहक नहीं है यह कॉल है अजिते रोशन चराग डेलवी रहतुलाले का जो नजाम मुदिन हो लिया के हास मुईद ही हास खालीफा हुग तो मामली हस्ती नहीं है इनके काने से पूरे दिल्ली में जो है ना चराग और हुआ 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 है